सो हेलो hip hop के दीवानों, कैसे हो भाइयों आप सब? आज शुरू करते हैं dino james से। सो dino james को क्रिकेटर rohit sharma के फैन से काफी हेट मिल रहा है। वैसे तो डीनो दो तीन बार rohit sharma का नाम ले चुके हैं हसल 4 पे, तो एग्जैक्ट कौन सी वाली बात बुरी लगी rohit फैंस को वो तो मुझे नहीं पता, बट शायद एपिसोड 9 में धार्मिक को dino james ये बोलते हैं कि you are like rohit sharma, कभी मुझे नहीं लगता कि ढंग से खेल पाएगा एंड जिस तरह उनकी बॉडी लैंग्वेज है कभी समझ नहीं आता कितना धुरंधर प्लेयर है। तो शायद यही बात बुरी लगी rohit फैंस को। फिलहाल dino james के insta पोस्ट का कॉमेंट सेक्शन कुछ ऐसा है, बहुत टैलेंट है भाई तेरे में, क्योंकि इस दुनिया में मुंह से बहुत कम लोग हकते हैं, तेरी औकात क्या है जो तू हिटमैन के सामने बोलेगा। एंड ऐसे कई सारे कमेंट्स हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको सुनाता हूँ एक बढ़िया सा ट्रैक जो कि है Mapy MLA का और गाने का नाम है Ghost Night. गाने का एक छोटा सा पार्ट आप लोग सुनिए यहाँ।
ओ पगली आज भूतों की ही रात है, मुंह के ऊपर मास्क है, you are in my trap, तुझे रहना मेरे साथ है। ओ पगली आज भूतों की ही रात है, भूतों की ही रात है।
सो यस, फुल ट्रैक का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। बढ़िया गाना है, आप लोग को पसंद आएगा, जरूर से चेक करना। अब बात कर लेते हैं हसल 4 से रिलेटेड अपडेट से। तो कल badshah raftaar एंड इक्का को आपने सेम स्टेज पे देख लिया होगा पहली बार। खैर badshah ने 99side को काफी अप्रिशिएट करा, इवन divine को भी। उनका कहना था कि divine के बाद 99side Mumbai रैप सीन की लेगेसी आगे बढ़ाएंगे। इवन ये भी कहा कि divine single handedly Mumbai rap scene को ऊपर लेके आए हैं। बट कुछ लोग badshah से नाराज हो गए हैं बिकॉज badshah ने मुंबई रैप सीन से सिर्फ divine को मेंशन करा, एमीवे नेजी इनका नाम नहीं लिया। तो loka ने भी एक स्टोरी शेयर करी है, how they ignore Mumbai rappers is crazy, इतना नफरत टीवी पे। इवन बंटा रिकॉर्ड से हलाक ने भी एक स्टोरी शेयर करी, divine single handedly blew the Mumbai hip hop scene, definitely he is an OG but I disagree, there were many rappers contributing for the Mumbai scene. ये लोग जो मन में आए वो बोल देंगे उठा के कहीं पे भी। खैर little bhatia जिन्होंने कल जिम्मी जिम्मी ट्रैक परफॉर्म करा, तो काफी लोग जजेस के मार्क्स को लेकर खुश नहीं है। बेसिकली जजेस को उनका गाना तो अच्छा लगा था बट गाने का कॉन्टेक्स्ट समझ नहीं आया, तो सबने उनको कम मार्क्स दिए। बट उनके ट्रैक पे टॉप कमेंट कुछ ऐसा है, it's not fair, little bhatia इतने कम मार्क्स डिजर्व नहीं करते, जजेस बायस्ड हो रहे हैं। एंड ऐसा और भी कुछ लोग का मानना है कमेंट्स में। बढ़ते हैं आगे तो ब्राउन रंग किसने लिखा, इसके बाद अब ये क्वेश्चन ना बन जाए कि डोप शोप किसने लिखा। तो जैसा कि raftaar ये क्लेम करते हैं कि हनी सिंह का ट्रैक डोप शोप raftaar ने लिखा था, तो जिनके साथ वो कोलैब ट्रैक था दीप मनी, उन्होंने अपने लेटेस्ट पॉडकास्ट में ये कहा है कि वो ट्रैक खुद हनी सिंह ने लिखा है। आप देखिए एक छोटी सी क्लिप।
उन्होंने इतना बड़ा गाना दे दिया।
सो गाना लिखा किसने था?
वो जी हनी पाजी ने लिखा था।
बाय द वे आपको ये तो पता है ना कि डोप शोप में सिर्फ 2 सेकंड के लिए raftaar भी हैं। तो बस यार इतना ही, और बढ़िया मजे लो, अपना ख्याल रखो और हाँ ये ट्रैक सुनने पहुंच जाना प्लीज।
गली आज भूतों की ही रात है, मुंह के।